स्वागती दोस्तों आपका विशल विशु फेस्टू की टूर में तो जैसे ही आप आपके फ्लैटमेंटरी और आपको मिलेगा बहुत ही बड़ी आसा यूज एक लिविंग रूम और लिविंग रूम के बाद आपको इसे अटाइच है आपका किचन है किचन बहुत ही बड़ी आप देख सकते हो स्पेस जिसके अंदर एक नई दो नई ती नई कम से कम चार बंदे आराम से काम कर सकते है किचन के अंदर आपको मिलता है पाइपलाइन कनेक्शन गैस का तो आ कचन के अंदर ही तो आपको कोई दिक्कत ने होगा आप किचन के अंदर देख सकते हो यहाँ पर आपका वशय मशषयू का एरिया और डिश वशिद के लिए उसी के साइड में जगा दिया गया भिंधे है अब जैसे ही फ्लाट के अंदर और बढ़त cats दरा पको पछला करें हमेरे प्रोजेक्ट को तो आपको पता चलेगा कि कितना स्पेस यूज है और वीडियो इतना इसको जस्टिफाई नहीं कर पाता है इसकी साइज को जैसे ही आप अंदर और जाओगे तो आपको पहले बेडरूम से भी व्यू दिखता है फेज वन का और क्लब हाउस का और लौन का बहुत ही बढ़िया है और सेकेंड बेडरूम से भी आपको सेम यू मिलता है आप पहला वाला जो बातरूम में वो डी अटाइच्ट है मतलब वो किसी बेडरूम से अटाइच्ट नहीं है बहुत ही सेपरेट है तो यह पहला बातरूम कोई भी गेस्ट है फिर आप वाटर सप्लाय आता है सोलार से तो कोई दिक्कत नहीं है और पूरे प्रोजेक्ट के अंदर आपको मिलता है मतलब 24-7 बैककप इसके लिए कॉमन एरिया के लिए एलेक्टरिसिटी का और आपकी जो लिफ्ट से वो तो आप सेवन्थ फ्लोर पर भी रह रहे हो तो कोई दिक्कत नहीं तो मास्टर बेड्रूम बाजू वाला जो गेस बेड्रूम है उससे भी बहुत यूज है सेकेंड वाला बेड्रूम तो आप यह ऐस देरे में सबसे बड़ी आस्केम विशाल विश्व का फेज वन और फेज टू है विशाल कंस्ट्रूक्शन है जो बनाया हुआ है और आपको गेट पर 24-7 सिगरेटी गार्ड मिलता है तो आपको कोई दिखत नहीं और CCTV गेट के ऊपर फिट गया गया है गेट के अंदर आप जो भी बनाता है आप देख सकते हो अगर कुछ होता है तो जैसे आप मतलब भार आओगे गेस्ट्रूम के अंदर से मास्टर बेड्रूम से भी तो आपको गैलरी मिलता है जो कि आपके लिविंग एरिया से कनेक्टेड है बहुत ही बड़ी बड़ी है आप देख सकते हो फ् जो कि पूरा प्रोजेक्ट का देख सकते हो थैंक्यों फॉर वाचिंग और डिस्क्रिप्शन में और एक वीडियो है जो कि पूरा प्रोजेक्ट का वॉक्त्रू दिखाता है